दोस्तों, घर बैठकर पार्ट टाइम कमाई करने का एक बिल्कुल यूनिक आइडिया मुझे मिला है और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये आइडिया मुझे आप जैसे एक दर्शक ने ही दिया है। उनका नाम है रितेश कुमार। उन्होंने मुझे कमेंट में लिखा है, सर मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मेरा एक दोस्त है वो भी ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन फिर भी वो कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग कर कर बहुत अच्छी खासी कमाई करता है अपने घर बैठकर। तो ये कैसे हो सकता है सर? क्योंकि मैंने तो सुना है कि कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग करने के लिए किसी भी व्यक्ति का बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होना आवश्यक है और उसका दिमाग भी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होना चाहिए। जबकि वो मेरा दोस्त ना ज़्यादा पढ़ा लिखा है और ना मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव माइंड का है, तो वो ये सब कैसे कर पाता होगा सर? और इतनी अच्छी कमाई कर लेता है और आराम से अपने घर बैठकर। मैंने उससे काफ़ी बार ये बात पूछी कि भैया तुम ये सब कैसे कर पाते हो, आपको जानकर हैरानी होगी। उसने मुझे साफ-साफ इनकार कर दिया। उसने कहा मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा। रितेश जी, आपका ये कमेंट आने के बाद मैंने अपने स्टाफ को इस काम की रिसर्च के लिए लगा दिया था कि वो पता करें क्या इस तरह से कमाई की जा सकती है। कुछ दिनों की मेहनत के बाद मेरे स्टाफ ने एक तरीका ढूंढ निकाला है। मैं आज के वीडियो में आपको उसी तरीके के बारे में बताऊंगा और सिखाऊंगा भी। आप भी बहुत आराम से वही काम कर पाएंगे और सिर्फ अपने मोबाइल फ़ोन से ही कर पाएंगे और सबसे बड़ी बात, आपकी जेब से एक नए पैसे की भी इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा और सिखाऊंगा कि अगर आपने आज से पहले कभी भी कंटेंट राइटिंग का काम नहीं किया है और आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, आप ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, तो भी आप कंटेंट राइटिंग करके ही बहुत अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं और वो भी यूएस डॉलर्स में। हाँ, अगर आप काफ़ी ज़्यादा पढ़े लिखे हैं तो जाहिर सी बात है यही काम आपके लिए दूसरों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो आप मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjeev kumar जिंदल। मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट स्पेशलिस्ट हूं। मैं आपके लिए full time job, part time job और work from home से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता रहता हूं। दोस्तों, कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग से आप बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं अपने घर बैठकर। कंटेंट राइटिंग का आखिर मतलब क्या होता है? देखिए, कंटेंट का मतलब होता है किसी भी विषय पर लिखा गया कोई आर्टिकल और राइटिंग का मतलब होता है लिखना।
यानी कि किसी भी विषय के ऊपर लिखने की प्रक्रिया को कहते हैं कंटेंट राइटिंग। लिखे हुए कंटेंट की आवश्यकता सभी जगह पड़ती है दोस्तों, जैसे कि वेबसाइट्स। वेबसाइट्स चाहे छोटी हो या बड़ी हो, पहले पेज से लेके आखिरी पेज तक किसी भी वेबसाइट में लिखा हुआ मटेरियल या कंटेंट ही तो होता है दोस्तों, या उसमें फोटोग्राफ्स वगैरह होते हैं। अब आप सोचिए, रोज लाखों नई वेबसाइट्स बनती हैं, तो आप सोचिए कितने ज्यादा कंटेंट या आर्टिकल्स की आवश्यकता डेली बेसिस पर पड़ती है। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, इन पर भी बहुत ज्यादा कंटेंट या आर्टिकल्स की आवश्यकता होती है। इसके अलावा newspapers, magazines, film industry, television industry, सब जगह कंटेंट के बिना तो काम चलता ही नहीं दोस्तों। इनफैक्ट आज की डेट में इन सभी प्लेटफॉर्म्स पर अच्छे कंटेंट की काफी कमी है। देखिए दोस्तों, ये वाला काम इस तरह से करना है। सबसे पहले दुनिया की सबसे बड़ी एक फ्रीलांसिंग साइट है, उस साइट से कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग का काम पकड़ लेना है। मैं इसी वीडियो में आपको प्रैक्टिकली ये सब करके दिखाऊंगा। इस पर्टिकुलर साइट के ऊपर ही आज की डेट में सैकड़ों कंटेंट राइटिंग और आर्टिकल राइटिंग के काम अवेलेबल हैं दोस्तों, जिनमें एक एक काम के लिए सौ डॉलर से लेके एक हज़ार यूएस डॉलर तक मिलते हैं, यानी कि सात हज़ार रुपए से लेके सत्तर हज़ार रुपए तक एक एक काम के मिलते हैं। मैं अभी आपको इसी साइट के ऊपर प्रैक्टिकली ले जाकर दिखाऊंगा आपकी आंखों के सामने। अब आपको जिस भी तरह के कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग का काम क्लाइंट से मिला है, उसी तरह का कंटेंट या आर्टिकल हमने गूगल सर्च पर जाकर ढूंढ लेना है और उसको कॉपी कर लेना है। कैसे करना है ये भी मैं आपको इसी वीडियो में प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। अब हमने ये जो आर्टिकल गूगल सर्च से कॉपी किया दोस्तों, ये तो किसी और व्यक्ति ने लिखा है, इस आर्टिकल के ऊपर तो किसी और का हक है, ये तो किसी और का कॉपीराइट है। हम किस तरह से इस आर्टिकल को अपना कह सकते हैं? तो दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं, हमने एक ऐसी जादुई वेबसाइट ढूंढ निकाली है जिसमें एक ऐसा जादुई टूल है जो किसी और के लिखे हुए आर्टिकल को सिर्फ 10 मिनट में दोबारा से रीराइट कर देता है, और वो भी ऑटोमेटिकली। उसके अंदर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो किसी और के लिखे हुए आर्टिकल या कंटेंट को सिर्फ 10 मिनट में दोबारा से लिख देता है और वो अलग तरह से लिखा जाता है, लेकिन उस आर्टिकल की सोल या आत्मा वही रहती है। उस आर्टिकल का मतलब और उसका इम्पैक्ट या असर भी पुराने वाला ही रहता है, लेकिन वो आर्टिकल पूरी तरह से कॉपीराइट फ्री हो जाता है। उसमें शब्दों का इस तरह से हेर फेर ये टूल या साइट कर देती है कि वो लीगली भी हर तरह से आपका हो जाता है, कॉपीराइट फ्री हो जाता है सिर्फ 10-15 मिनट के अंदर दोस्तों। और उसके बाद आप उस आर्टिकल को किसी को भी बेचकर कोई भी कीमत ले सकते हैं। ये सब कैसे होता है ये भी मैं आपको इसी वीडियो में प्रैक्टिकली आपकी आंखों के सामने करके दिखाऊंगा और आपको सिखाऊंगा भी। अब आपके पास एक यूनिक आर्टिकल तो आ गया, ठीक है, जो आपने किसी का कॉपी किया और उसको इस टूल के जरिए चेंज कर दिया कि वो कॉपीराइट फ्री हो गया, लेकिन फिर भी 110% श्योर होने के लिए कि ये वाकई में कॉपीराइट फ्री है और कहीं कोई आप पर बाद में उंगली तो नहीं उठा देगा कि भैया ये तो आपने कहीं और से कॉपी मारी है, तो एक ऐसी वेबसाइट भी है जिस पर आप खुद या कोई भी व्यक्ति आपका वही आर्टिकल डालकर ये चेक कर सकता है क्या वाकई में ये आपका आर्टिकल कॉपीराइट फ्री है। कल ये तो नहीं कि कोई और व्यक्ति इस पर दावा कर देगा कि भाई ये तो हमारा है, या आपका क्लाइंट ही कल आपको ये कह दे कि भैया ये तो आपने कहीं और से कॉपी किया है, ऐसा तो नहीं होगा। ये सब भी मैं आपको प्रैक्टिकली इसी वीडियो में करके दिखाऊंगा, सिखाऊंगा। तो चलिए अब मैं आपको अपने लैपटॉप और मोबाइल पर लेकर चलता हूं। तो दोस्तों ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन आपके सामने। आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी थोड़ी देर में आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर भी ये करके दिखाऊंगा, ठीक है। अभी मैं आपको सबसे पहले दुनिया की सबसे बड़ी फ्रीलांसिंग साइट है freelancer.com. ये देखिए फ्रेंड्स, ये है freelancer.com, दुनिया की सबसे बड़ी फ्रीलांसिंग साइट है दोस्तों, ठीक है। मैं आपको थोड़ी सी इस साइट के बारे में डिटेल्स दे दूं। इस साइट के ऊपर पूरी दुनिया से बड़ी-बड़ी कंपनियां आकर अपना काम डालती हैं, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट भी है, मेटलाइफ भी है, इंटेल भी है, बोइंग भी है। इनसे बड़ी कंपनियां नहीं हो सकती दोस्तों। जीई जनरल इलेक्ट्रिक, ठीक है, ये बहुत बड़ी कंपनियां हैं दोस्तों, ब्लू चिप कंपनियां हैं पूरी दुनिया की। सारी दुनिया में लोग तरसते हैं कि वो इन कंपनियों के लिए कभी ज़िंदगी में काम कर पाएंगे, लेकिन freelancer.com पर ये इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियां आकर अपना फ्रीलांसिंग का काम डाल देती हैं। पूरी दुनिया में लाखों करोड़ों लोग बैठकर अपने घरों में इन कंपनियों के लिए काम करते हैं और यूएस डॉलर्स में कमाई करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, आज की डेट में freelancer.com के ऊपर चार करोड़, जी हाँ दोस्तों, हैरानी होगी, चार करोड़ से ज़्यादा लोग पूरी दुनिया में अपने घरों में बैठकर काम करते हैं फ्रीलैंसिंग का और कमाई करते हैं, सिर्फ और सिर्फ freelancer.com के ऊपर। फ्रीलैंसिंग इतना बड़ा काम हो गया है और freelancer.com सिर्फ एक साइट है दोस्तों, ऐसी और बहुत सारी साइट्स हैं। तो कहने का मतलब ये है, घर बैठकर फ्रीलैंसिंग करके कमाई करना आज की डेट में एक प्रैक्टिकल ऑप्शन है जिसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने freelancer.com पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल रखा है। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप उस पर क्लिक करके वो वीडियो देख लीजिए और freelancer.com पर फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर लीजिए। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको ये दिखाता हूँ कि कैसे freelancer.com आपके मोबाइल फ़ोन पर भी हूबहू इसी तरह से चलती है और खुलती है। अब आप देखेंगे मैं अपना मोबाइल फ़ोन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर लेकर आ चुका हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये है मेरे मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन आपकी आंखों के सामने, आपके स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा है। तो दोस्तों अब ये freelancer.com मेरे मोबाइल फ़ोन पर भी खुली हुई आपको दिखती है। ठीक है, अब मैं आपको दोस्तों ये दिखाता हूं कि किस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही, चाहे वो कितना भी पुराना हो या नया हो, कोई भी साइट का डेस्कटॉप वर्जन खोल सकते हैं। ठीक है, ताकि आपको लैपटॉप की आवश्यकता या ज़रूरत ही नहीं रहती है। अब आप देखेंगे दोस्तों, मेरे मोबाइल फ़ोन पर ऊपर टॉप में राइट हैंड पे जहां तीन डॉट्स लगे हैं, मैंने यहाँ क्लिक किया, देखिए एक विंडो खुल गई। इसमें नीचे से जो थर्ड कैटेगरी है ये है डेस्कटॉप साइट। मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो अब freelancer.com की हूबहू वही डेस्कटॉप साइट मेरे मोबाइल फोन पर खुल गई। दोस्तों देखिए, बिल्कुल एक प्रतिशत का भी इधर उधर कोई फर्क ही नहीं है, बिल्कुल वही साइट है। ठीक है दोस्तों, यानी कि आप अब बेधड़क अपने मोबाइल फोन से किसी भी फ्रीलांसिंग साइट पर 100% फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कीजिए, काम पकड़िए, काम करके दीजिए और पैसा कमाइए। ठीक है, अब दोस्तों मैं अपना मोबाइल फ़ोन आपके सामने से हटाकर आपको आगे की सारी डिटेल्स अपने लैपटॉप पर ही दूंगा, क्योंकि लैपटॉप पर मुझे आपको समझाने में आसानी रहती है। लैपटॉप में फॉन्ट्स बड़े होते हैं, आपको आसानी से सब समझ आ जाता है और दिखता भी बड़ा बड़ा है। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैंने freelancer.com पर पहले से ही अपना अकाउंट बनाया हुआ है। ठीक है, तो मैं अब लॉगिन करूंगा, लेकिन जब आप शुरू करेंगे तो आपको साइन अप करना होगा। जैसा थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, freelancer.com पर रजिस्ट्रेशन फ्री ऑफ कॉस्ट होता है और वो रजिस्ट्रेशन कैसे होता है इसका डिटेल्ड वीडियो मैंने यूट्यूब पर पहले ही बनाकर डाल रखा है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ठीक है, आप वहां से जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिए या साइन अप कर लीजिए। ठीक है, मैं लॉगिन करके अब शुरू करता हूँ। अब देखिए दोस्तों, ये है freelancer.com का डैशबोर्ड। ठीक है, अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि freelancer.com फ्रीलांसिंग साइट के ऊपर आर्टिकल राइटिंग करवाने के लिए कितने सारे क्लाइंट्स ने ऑर्डर्स या काम डाले हुए हैं, ठीक है, ताकि आपको ये पता चले दोस्तों कि अगर आप आर्टिकल राइटिंग करते हैं तो आपको कितना पैसा मिलता है, ठीक है। अब देखिए सबसे ऊपर ब्राउज पे जाऊंगा। अब देखिए यहाँ पर नीचे आएंगे, लिखा हुआ है सर्च बाय टाइप और यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोजेक्ट्स। मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने freelancer.com पर पिछली बार जो ट्यूटोरियल या वीडियो बनाया था वो मैंने बनाया था सोशल मीडिया मार्केटिंग के बारे में, ठीक है। तो मैंने freelancer.com पर वही स्किल्स यहाँ सेलेक्ट किए हुए थे। आज हम यहाँ से आर्टिकल राइटिंग करके पैसा कमाने की कोशिश करने जा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हमें ये स्किल्स बदलने हैं। अगर आप freelancer.com पर पहली बार रजिस्टर करेंगे तो ये सब चीज़ें आपको नहीं दिखेंगी, ठीक है। लेकिन अगर आप पहले से freelancer.com पर रजिस्टर्ड हैं तो आपने उस वक्त जो स्किल्स डाले थे वो चेंज करने पड़ते हैं। जब भी आप कोई अलग तरह का काम करना चाहते हैं freelancer.com पर तो आपको हर बार ये स्किल्स बदलने पड़ते हैं, ठीक है। तो मैं अब ये आपको फटाफट बदल के दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं ये क्लियर स्किल्स कर दूंगा। अब देखिए हमारे स्किल्स क्लियर हो गए, ठीक है। अब हम आज freelancer.com से आर्टिकल राइटिंग का काम पकड़कर पैसे कमाने की कोशिश करने जा रहे हैं। तो अब हम वो स्किल्स ऐड करेंगे, ठीक है। आप देखते जाइए, जहां लिखा हुआ एडिट प्रोफाइल स्किल्स, यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए ये मैं पुराने स्किल्स जो मैंने सेलेक्ट कर रखे थे ये मैं सब हटा देता हूं। देखिए फ्रेंड्स, मैं कोई भी स्टेप एडिट नहीं करता हूं, चाहे वीडियो लंबा हो जाए, मैं स्टेप्स एडिट नहीं करता हूं, नहीं तो फिर आपके कमेंट्स आएंगे कि सर हमारे को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, आप पैसा कमाने की कोशिश कर रहे हैं पार्ट टाइम अपने घर बैठकर, तो डेफिनेटली मुझे आपको एक एक चीज़ बतानी ही है, ठीक है, नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे और कहीं ना कहीं अटक जाएंगे, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पर आर्टिकल राइटिंग से रिलेटेड नए स्किल्स चूज करूंगा। अब देखेंगे ऊपर से देखेंगे थर्ड एक, अ, सेक्शन है राइटिंग एंड कंटेंट, ठीक है, मैं इस पर क्लिक करूंगा। अब देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत सारे राइटिंग एंड कंटेंट से रिलेटेड स्किल्स दिखा रहा है, ठीक है। हम यहाँ पर 20 तक सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो भी सिलेक्ट करते चले जाएंगे वो यहाँ पर ऐड होता चला जाएगा। अब देख रहे हैं, तो हम 20 तक कुछ भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अब देखिए फ्रेंड्स, आपको पूरे के पूरे 20 जो ये अलाउ करती है साइट, उतने स्किल्स ज़रूर सेलेक्ट कर लेने हैं, ठीक है, तभी आपको ज़्यादा काम दिखेगा और आप ज़्यादा काम पकड़ पाएंगे, पूरा करके दे पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए ये मेरे 20 होने वाले हैं, ये देखिए हो गए, ठीक है, 20 सेलेक्ट्स मैंने कर लिए हैं। अब दोस्तों हम नीचे आकर save and return to search पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों हमने ये देखना है कि freelancer.com के ऊपर आज की डेट में आर्टिकल राइटिंग के कितने काम प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं, ठीक है, जिन्हें हम पूरा करके दे सकते हैं क्लाइंट को और पैसा कमा सकते हैं यूएस डॉलर्स में। तो देखिए जहां यहाँ लिखा है सर्च फॉर प्रोजेक्ट्स, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे कंटेंट राइटर या आर्टिकल राइटिंग।
और उससे हमें ये पता चलेगा आज की डेट में freelancer.com के ऊपर कितने काम अवेलेबल हैं जो हम यहाँ से पकड़कर पूरा करके दे सकते हैं और यूएस डॉलर्स में कमाई कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर टाइप करूँगा कंटेंट राइटर। अब देखिए दोस्तों कि यहाँ पर नीचे एक बॉक्स खुलता रहता है जिसके अंदर नई नई डिटेल्स आती रहती हैं कि आज की डेट में जो हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं कंटेंट राइटर उससे रिलेटेड कौन से काम अवेलेबल हैं, ठीक है। ये मैं अभी फ़िलहाल ये बंद करता चलता हूँ। अब आप देखेंगे आज की डेट में freelancer.com के ऊपर 291 यानी करीब 300 के करीब काम अवेलेबल हैं दोस्तों। ये बढ़ते रहते हैं, घटते रहते हैं, ठीक है, रोज नए नए काम आते हैं। अब देखेंगे ये जो आपको काम दिख रहा है ये सिर्फ 21 मिनट पहले ऐड हुआ है। अब ये लेटेस्ट से हमें दिख रहा है, ठीक है। जो काम सबसे लेटेस्ट ऐड हुआ है freelancer.com के ऊपर ये वो है, ठीक है। उसके बाद ये 25 मिनट पहले, 38 मिनट पहले, ये सब लेटेस्ट काम है, 1 2 3 घंटे, ठीक है दोस्तों। freelancer.com के ऊपर काम हर मिनट में नए नए डलते हैं, ठीक है, और ये हर बार आपको नया एक फिगर यहाँ पर दिखाई देगा। तो दोस्तों अब हम ये देख लेते हैं कि यहाँ पर किस तरह के काम अवेलेबल हैं, कितना पैसा मिलता है, ठीक है। आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मुझे मालूम है आपको प्रोफेशनल लेवल की कंटेंट राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग करनी नहीं आती है। जैसा कि मैंने शुरू में बताया था, मैं इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा, सिखाऊंगा कि किस तरह से आप कोई भी आर्टिकल कहीं से भी उठाकर उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करके उसको कॉपीराइट फ्री बनाकर दोबारा से किसी क्लाइंट को बेच सकते हैं। आपको मैं इसी वीडियो में वो सब दिखाऊंगा, सिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। अभी फ़िलहाल मैं सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए ये दिखाना चाह रहा हूँ कि किस तरह से और कैसे काम freelancer.com पर कंटेंट राइटिंग के अवेलेबल है, जो आप भी कोशिश कर सकते हैं कि आप उठा लें और कमाई कर लें, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक क्लाइंट है, ये कंटेंट राइटर एक ढूंढ रहा है, ठीक है, जिसके लिए इसने सिर्फ 8 घंटे पहले एक काम डाला है, जिसके लिए 2 से 8 यूएस डॉलर देने के लिए तैयार है एक घंटे का, ठीक है दोस्तों। यानी कि अगर आप यहाँ से काम उठाते हैं और उसको ये कहते हैं कि आपको ये काम करने में 100 घंटे लगेंगे, ठीक है, तो आप तकरीबन 200 से 800 यूएस डॉलर यहाँ से कमा के ले जा सकते हैं, ठीक है। 200 यूएस डॉलर का मतलब हो गया करीब 15,000 रुपया और 800 यूएस डॉलर का मतलब हो गया दोस्तों करीब करीब 55,000 रुपया, ठीक है। अब ये काम किस तरह का है मैं आपको ये खोल के काम दिखा देता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है काम, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो कंपनी है या जो व्यक्ति है ये यूएसए में है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, freelancer.com ने आपको सिक्योर या सेफ करने के लिए इस एम्प्लॉयर का, यानी जिस व्यक्ति ने ये काम डाला है उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई कर लिया है, पेमेंट मेथड को वेरीफाई कर लिया है, यानी कि डिपॉजिट भी ले लिया है इस व्यक्ति से, ताकि ये ना हो कि ये काम करवा ले आपसे या किसी से और बाद में पैसे देने में आनाकानी करे, तो डिपॉजिट भी रखवा लिया है freelancer.com ने, ठीक है। तो जब आप एक बड़ी freelancer.com जैसी साइट के थ्रू डील करते हैं तो ये साइट आपको एज ए freelancer प्रोटेक्ट करती है और इसका मोबाइल नंबर भी वेरीफाइड है, ईमेल आईडी भी वेरीफाइड है। तो अगर आपने ये काम पकड़ लिया या कोई भी काम freelancer.com साइट से पकड़ लिया तो आपको पैसे की कोई भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये आपको एक काम दिख रहा है। अब मैं आपको दूसरा काम दिखा देता हूँ। अब आप थोड़ा सा नीचे आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए एक और काम है। यहाँ दिख रहा है कि स्क्रिप्ट राइटर चाहिए इनको, ठीक है। अब देखिए इस काम के लिए 250 से 750 यूएस डॉलर। तो फ्रेंड्स ये काम है तकरीबन सत्रह हजार रुपए से लेके पचास पचपन हजार रुपए का एक काम, ठीक है। अब ये इसकी डिटेल मैं आपको जल्दी से खोल के दिखा देता हूँ। तो देखिए ये इसकी डिटेल खुल चुकी है दोस्तों, ठीक है। ये काम अभी रिसेंटली ही डला है। ये कंपनी भी यूएसए में है, ठीक है। इसका भी इन्होंने पूरा वेरिफिकेशन कर रखा है, आइडेंटिटी, पेमेंट मेथड, डिपॉजिट रखवा लिया है इस बंदे से जिसने ये इतना बड़ा काम डाल रखा है, और सब कुछ वेरीफाई कर लिया है freelancer.com ने, ठीक है। और उसके बाद इस व्यक्ति को अलाउ किया है कि वो freelancer.com साइट के ऊपर अपना काम डाले, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर पूरी डिटेल्स हैं कि उसको किस तरह की कंटेंट राइटिंग करवानी है। जब आप freelancer.com के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करेंगे तो यहाँ आकर ये एक एक काम खोलकर देखिएगा। मैं फिलहाल सिर्फ आपको दिखाने के लिए जल्दी जल्दी दिखा रहा हूँ। बहुत सारे काम हैं दोस्तों, मैं थोड़े से और वर्क आपको खोल के यहाँ पर दिखा देता हूँ। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर एक और काम है गोस्ट राइटर, <laughs> ठीक है। इन्हें एक गोस्ट राइटर चाहिए अपनी मार्केटिंग और बिजनेस की बुक्स के लिए, ठीक है। अब मैं आपको ये खोल के दिखाता हूँ। देखिए ये साढ़े सात सौ से लेके पंद्रह सौ यूएस डॉलर का काम है, यानी तकरीबन पचास पचपन हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक का काम है दोस्तों, ठीक है। और ये सिर्फ एक दिन पहले ही ये काम यहाँ पर आया है। मैं आपको ये खोल के दिखा देता हूँ जल्दी से। देखिए दोस्तों ये पूरी डिटेल्स हैं, किस तरह का काम है, ठीक है। ये जो क्लाइंट है ये सऊदी अरेबिया में है, ठीक है। और इसमें भी freelancer.com ने इसकी आइडेंटिटी वगैरह सब वेरीफाई कर लिया, डिपॉजिट रखवा लिया है। आप भी जब कोई भी काम इस तरह से देखें freelancer.com साइट के ऊपर तो ये जरूर चेक कर लें कि भैया ये सारी चीजें पूरी हैं। अगर आपको इनमें से एक भी चीज पूरी ना दिखे, यानी डिपॉजिट नहीं हुआ या, या पेमेंट मेथड अभी वेरीफाई नहीं हुआ है कंपनी का या व्यक्ति का जिसने काम डाला है, तो आप उस काम को ना लें, ठीक है। तो इस तरह से आप सेफ रहते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको इसी काम के ऊपर अप्लाई करके भी दिखाता हूं कि कैसे आप भी अप्लाई कर सकते हैं और इस काम को लेने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि आपके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर आप हमें प्रैक्टिकली अप्लाई करके भी दिखा दिया कीजिए। freelancer.com के ऊपर अप्लाई करने के प्रोसेस को या प्रक्रिया को बिडिंग कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। बिडिंग यानी बिड करना, ठीक है। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बताता चलूं, freelancer.com के ऊपर आप जब एक ईमेल आईडी से एक अकाउंट बनाते हैं तो आपको आठ बिड्स करने का ऑप्शन मिलता है, यानी इस तरह के आठ कामों पर आप बिड्स कर सकते हैं, यानी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद freelancer.com कोशिश करती है कि वो आपको पेड या प्रोफेशनल सर्विस ऑफर करे, वो आपने नहीं लेनी है दोस्तों। उस केस में फिर आपने एक नया अकाउंट बना लेना है freelancer.com पर और आठ बिड्स और ले लेनी है। आपने अपनी जेब से पैसे खर्च नहीं करने। देखिए freelancer.com एक दुनिया की जानी मानी साइट है, लेकिन इनका भी एक बिजनेस है, एक कंपनी है जहां सैकड़ों लोग काम करते हैं। तो ये भी कोशिश करते हैं कि कोई पेड या प्रोफेशनल सर्विसेज आपको बेचने की कोशिश करें, लेकिन मैं वो आपको बिकने नहीं दूंगा। कहने का मतलब ये है कि मैं सारा काम अपने वीडियोस में आपको वो दिखाऊंगा जो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट हो। एक रुपया तो बहुत बड़ी बात है, एक पैसा भी आपकी जेब से खर्च नहीं होने दूंगा। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते थे कि सर freelancer.com पे हमारी बिड्स खत्म हो गई, अब हम क्या करें, वहां पे तो अब पेड ऑप्शन आ रहा है। तो मैं कमेंट करते करते थक गया कि भैया पेड ऑप्शन नहीं लेना है, नया ईमेल आईडी लीजिए और उससे एक नया अकाउंट freelancer.com पे बना लीजिए और आपको आठ बिड्स फिर से फ्री में मिल जाएंगी। फिर खत्म हो जाए तो तीसरे ईमेल आईडी से बना लीजिए, पांचवें से बना लीजिए, दसवें से बना लीजिए। ईमेल आईडीज बनाना कोई मुश्किल नहीं है दोस्तों, ठीक है। पैसे दे के सर्विस नहीं लेनी है, ठीक है। अब मैं आपको इस प्रोजेक्ट पर बिड करके दिखाता हूं। अब देखिए यहां पर नीचे आएंगे, अब देखिए यहां लिखा हुआ है place a bid on this project, ठीक है। You will be able to edit your bid until the project is awarded to someone. यानी कि अगर हम यहाँ पर ये बिड लगा भी रहे हैं या अप्लाई कर भी रहे हैं तो अप्लाई या बिड करने के बाद भी हम इसे बदल सकते हैं। हम यहाँ पर जो भी रेट लिखेंगे उसे घटा बढ़ा सकते हैं दो चार दिन के बाद भी। आप समझ रहे हैं, जब तक कि वो किसी को अवार्ड नहीं हो गया, यानी जब तक ये काम किसी को मिल नहीं गया तब तक आप इसको बदल सकते हैं, चाहे सौ बार चाहे हजार बार। तो ये आपको जरूर करना, ये नहीं कि एक बार बिड लगा के भूल गए। आप देखते रहिए, आपको काम नहीं मिल रहा है, हो सकता है रेट ज्यादा लगाया हो, ठीक है, कम कर लीजिए। अभी फिलहाल मैं आपको ये भर के दिखाता हूँ, बहुत आसान है। अब देखिए फिलहाल मैंने यहाँ पर लिख दिया वन थाउजेंड यूएस डॉलर्स, ठीक है। This project will be delivered in how many days, ठीक है। आप चाहें तो इसको बढ़ा के घटा के कितना भी कर सकते हैं, ठीक है। मैंने इसको एक रीजनेबल टाइम दे दिया पांच दिन। आप चिंता मत कीजिए दोस्तों, आपको आर्टिकल या जो कंटेंट है वो शुरू से दिमाग लगा के नहीं लिखना है। मैं अभी आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा, सिखाऊंगा कि कैसे किसी के भी लिखे हुए आर्टिकल में आप थोड़े बहुत चेंजेस करके उसको कॉपीराइट फ्री बना सकते हैं। उसके सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, मैं प्रैक्टिकली अभी आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है। अब हम यहाँ नीचे आते हैं, डिस्क्राइब योर प्रपोजल, मतलब what makes you the best candidate for this project. यानी अब आप यहाँ हमें ये बताइए कि आपको ये काम क्यों मिले, आप बाकी लोगों से अलग क्यों हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर देता हूँ। मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, मैं यहाँ जो भी लिख रहा हूँ वो कहीं आप कॉपी पेस्ट करके अपने बिड्स में लिखना मत शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि उससे इस साइट के सॉफ्टवेयर को लगेगा कि ये स्पैमिंग हो रही है, ठीक है। अब मैं यहाँ कुछ लिख देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें कम से कम हंड्रेड करेक्टर्स का प्रपोजल में डिस्क्रिप्शन देना होता है, ठीक है। ये आपको यहाँ नीचे दिखता रहता है, जैसे ही हंड्रेड करेक्टर्स हो जाते हैं वो नीचे से हट जाता है, यानी हंड्रेड हो गए हैं। आप थोड़ा ज्यादा लिखिएगा दोस्तों, ठीक है। ये जो प्रपोजल में डिस्क्रिप्शन लिखना है ये भी आपको कैसे मिल सकता है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, क्योंकि जब मैं आपको ये दिखाऊंगा कि आप दूसरे लोगों के लिखे हुए आर्टिकल या कंटेंट में थोड़ा बहुत फेरबदल करके यहाँ पर बेच सकते हैं अपना कहकर और बिना किसी कॉपीराइट की चिंता किए बिना। तो ये इस तरह के डिस्क्रिप्शन भी आप कहीं से भी निकाल कर उनमें चेंजेस करके यहाँ पर लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप मेरे साथ बने रहिए अंत तक, मैं आपको सब दिखाऊंगा प्रैक्टिकली और सिखाऊंगा। ठीक है, अब हम और नीचे आते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये एक माइलस्टोन का एक सजेशन आ रहा है। ठीक है, देखिए बेसिकली इसका मतलब ये होता है कि आप किस स्टेज के ऊपर कितना पैसा लेंगे, इसका मतलब ये होता है। अभी फ़िलहाल हम इसको छोड़ सकते हैं, बाद में नेगोशिएट कर सकते हैं। ठीक है, अब उसके बाद हम नीचे आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अपग्रेड्स, यानी कि freelancer.com ये कोशिश करता है हर स्टेज के ऊपर या कभी-कभी कि वो हमें कोई पेड ऑप्शन देने की कोशिश करे जो हमें नहीं लेना है दोस्तों। किसी भी हालत में ये पेड ऑप्शंस आपको लेने ही नहीं हैं। आप मेरे चैनल पर आए हैं बिना एक पैसा खर्च किए कमाई करने की कोशिश करने के लिए, ठीक है, तो इनसे मैं आपको बचा कर ले जाता हूँ, चाहे ये बहुत छोटी-छोटी सी अमाउंट है, लेकिन ये आपको नहीं लेनी है। कल आपको काम नहीं मिला, अभी आपको ये छोटी सी अमाउंट लग रही है, कल आपको काम नहीं मिला तो आपको दुख होगा। ठीक है दोस्तों, ओके, तो इसलिए ये नहीं लेना है कभी भी। उसके बाद प्लेस बिड पर मैं क्लिक कर देता हूँ, तो आप देखेंगे दोस्तों सिर्फ दो मिनट में बिड हो जाती है। अब देखिए यहाँ पर आपकी फोटो दिखेगी जब आप freelancer.com पे रजिस्टर करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, यहाँ मैंने डिटेल्स लिख दी हैं कि मैं यहाँ पर किस तरह से एलिजिबल हूँ कि मैं इस क्लाइंट को ये काम करके दे सकता हूँ। मैंने एक हज़ार डॉलर यहाँ पे कोट किए हैं जो मैं बदल सकता हूँ। मैं इसको पाँच सौ डॉलर भी कर सकता हूँ, बारह सौ डॉलर भी कर सकता हूँ। मैंने आपको जैसे बताया, इसको बदलते रहना चाहिए दोस्तों। अगर आपको दो चार दिन में ये लगे कि आपको इस बिड के ऊपर जो ये क्लाइंट से हमने ली है काम नहीं आ रहा है तो इसको बदल दीजिए। ठीक है, और आपको ये भी दिखता है कि इसी काम, इसी बिड के लिए बाकी लोगों ने क्या प्रपोजल दिए हैं, आप देखिएगा, ताकि आप उनसे कंपेयर भी कर सकते हैं। देखिए इन्होंने साढ़े सात सौ डॉलर लगाए हैं, इन्होंने भी साढ़े सात सौ डॉलर लगाए हैं, इन्होंने ग्यारह सौ डॉलर लगाए हैं, इन्होंने साढ़े सात सौ लगाए हैं। कहने का मतलब ये है इन्होंने बारह सौ डॉलर लगाए हैं तो और भी हैं। ठीक है, और पूरी दुनिया से लोग कोशिश करते हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आपके दिमाग में आ रहा हो कि बदलना है, ठीक है बदल देंगे, लेकिन कैसे, एडिट पे जाके देखिए यहाँ एडिट पे जाएंगे तो ये दोबारा से खुल जाएगा, सब कुछ बदल सकते हैं। और आप चाहें तो हटा भी सकते हैं अपनी बिड। यहाँ रिट्रैक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये बिड हट जाएगी। ठीक है, और दोबारा कर सकते हैं, बहुत आसान है दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों मैं मेन मुद्दे पर आता हूं जो आपके दिमाग में बहुत देर से होगा जब से ये वीडियो शुरू हुआ है कि हम वो आर्टिकल या कंटेंट कैसे निकालेंगे या बनाएंगे जो हम इस क्लाइंट को बेचकर एक हज़ार डॉलर कमा लेंगे, क्योंकि हमें खुद को तो कंटेंट राइटिंग करनी नहीं आती है। जैसा कि मैंने शुरू में आपको वीडियो में बताया था, ये मैं आपको दिखाऊंगा कि बिना खुद कंटेंट या आर्टिकल राइट किए आप कैसे क्लाइंट को कंटेंट या आर्टिकल्स बेचकर ही पैसे कमा सकते हैं दोस्तों। ठीक है, अब और वो सब कुछ लीगल है और 100% कॉपीराइट फ्री है, यानी कोई भी आपको कॉपीराइट का इशू नहीं आता है। ठीक है, अब मैं आपको वो दिखाता हूं वो करते कैसे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें गूगल का सर्च बार खोल लेना है, यानी गूगल पर पहुंच जाना है। मैं यहाँ प्लस पर क्लिक करूंगा, अब देखिए ये खुल गया। अब हमने क्लाइंट से काम पकड़ लिया। मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। उसने कहा कि भाई हमें एक कंटेंट चाहिए या आर्टिकल चाहिए जो रिलेटेड हो कोरोना से। देखिए दोस्तों, आजकल एक पूरी दुनिया में महामारी फैली हुई है। सबसे ज़्यादा आर्टिकल्स आपकी सेहत या हेल्थ से रिलेटेड ही छपते हैं अलग-अलग वेबसाइट्स के ऊपर, ठीक है। तो अगर कोई भी क्लाइंट है और वो हमें ये कहता है कि आप हेल्थ से रिलेटेड हमें कोई आर्टिकल लिख कर दीजिए, तो मैंने गूगल पर टाइप किया हेल्थ। अब देखिए फ्रेंड्स, ये एक लिस्ट खुल चुकी है। जितने भी हेल्थ से रिलेटेड आर्टिकल्स गूगल के ऊपर हैं वो सारे आपको यहाँ दिख रहे हैं। आपको फ्रेंड्स वही सर्च करनी है जो क्लाइंट आपको बोलेगा, जिस तरह का आर्टिकल वो आपसे डिमांड करेगा। लेट्स से वो आपसे कोई ऐसा आर्टिकल डिमांड करता है जो खेल कूद से यानी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो वो ढूंढना है, ठीक है। अगर वो आपसे कहता है नहीं हमें बिल्डिंग्स या कंस्ट्रक्शन के बारे में कोई आर्टिकल लिखवाना है, तो वो ढूंढना है। अगर आपको कोई साइंस से रिलेटेड आर्टिकल लिखने के लिए बोलता है तो वो ढूंढना है। कहने का मतलब ये है कि हम ना साइंस में ज़्यादा अच्छे हैं, ना मैथ्स में, ना कंस्ट्रक्शन में, ना हेल्थ के बारे में हमें कोई ऐसी ज़्यादा जानकारी है कि हम कोई आर्टिकल लिख सकें। लेकिन गूगल को तो सारी जानकारी है ना दोस्तों। हम यहाँ जो भी डालेंगे उसके सारे के सारे आर्टिकल्स यहाँ पर हमें दिखेंगे, ठीक है। हमें बस वो कॉपी कर लेना है। जो किसी का आर्टिकल है, अगर हम उसको कॉपी कर लेते हैं तो हर किसी के दिमाग में आता है भैया ये तो उसका कॉपीराइट है, बिल्कुल ठीक बात है। मैं अब आपको ये दिखाने वाला हूं कि उसी किसी और व्यक्ति के लिखे हुए किसी भी सब्जेक्ट के आर्टिकल को हम कॉपीराइट फ्री कैसे कर सकते हैं। हमने उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करने होते हैं और वो चेंजेस भी एक सॉफ्टवेयर करता है दोस्तों, ठीक है। आपने कुछ नहीं करना है, आप देखते जाइए कैसे जादू होता है। अब मैं आपको फिलहाल हेल्थ आर्टिकल का एक आर्टिकल कॉपी पेस्ट करके और उसको थोड़ा बहुत एक टूल के इस्तेमाल से चेंज करके कॉपीराइट फ्री करके दिखाता हूं और आपको सबूत दिखाऊंगा मैं कि ये कॉपीराइट फ्री हो गया है। एक ऐसा टूल और साइट है जिस पर हम चेक कर सकते हैं कि वो आर्टिकल कॉपीराइट फ्री है या नहीं है, ठीक है। वो मैं सब आपको यहाँ दिखाऊंगा और सब फ्री है दोस्तों, आपके लैपटॉप मोबाइल दोनों पर होता है, ठीक है। आप देखते रहिए। अब मैं थोड़ा सा नीचे आऊँगा। अब देखिए यहाँ पर एक साइट दिख रही है, मैं यहाँ खोल लेता हूँ। अब देखिए यहाँ से हम कोई एक आर्टिकल उठा लेते हैं। अब यहाँ से हम एक आर्टिकल खोल के देख लेते हैं जो डेफिनेटली किसी और व्यक्ति ने लिखा है, ठीक है। अब देखिए ये एक आर्टिकल है, आप देख सकते हैं पूरा नीचे तक है। अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ दोस्तों ऊपर से। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये कॉपी कर लिया। अब ये आर्टिकल मैंने कॉपी कर लिया जो किसी और का लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है, ओके। अब दोस्तों एक टूल है, ठीक है, जिसको आप एक साइट भी कह सकते हैं, जो आपके मोबाइल फोन में भी चलता है और आपके लैपटॉप में भी चलता है। अब वो टूल मैं आपको खोल के दिखाता हूं। ये है टूल फ्रेंड्स, इसका नाम है रीराइटर टूल्स, ओके। मैं इस टूल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप वहां से क्लिक करेंगे अपने लैपटॉप से या अपने मोबाइल फोन से, ये खुल जाएगा, ठीक है। कोई रजिस्ट्रेशन करने की भी जरूरत नहीं है किसी तरह का, ठीक है, ओके। सिर्फ यहां पर देखिए जहां ये लिखा हुआ है टेक्स्ट बिफोर टेक्स्ट आफ्टर, मैं यहां पर पेस्ट कर दूंगा और यहां पर वो चेंज कर देगा दोस्तों। अब मैं यहां पर ये पेस्ट कर देता हूं।
आपके सामने। अब देखिए मैं यहाँ पर जहाँ स्टार्ट बटन लिखा है यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए ये हो रहा है दोस्तों। अब ये यहाँ परसेंटेज दिखा रहा है तीन परसेंट चार परसेंट, ये इसको बदल रहा है अब आपकी आंखों के सामने, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस बीच में मैं थोड़ा सा और दिखा दूं, देखिए ये टूल है, आप चिंता मत कीजिए, मैं इसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साफ साफ लिख दूंगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट फ्री टूल है दोस्तों, किसी स्टेज पर आपकी जेब से कोई पैसा खर्च नहीं होता है। एक रुपया तो बहुत बड़ी बात है, एक पैसा भी खर्च नहीं होता है। अब देखिए इक्कीस परसेंट हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स ये बत्तीस परसेंट हो गया। आपका जो नेट कनेक्शन है दोस्तों उसकी स्पीड पर डिपेंड करेगा कि ये कितनी जल्दी या देर से होगा। इसमें समय लग सकता है, ठीक है, क्योंकि अगर आप वाईफाई का कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं तो ये फास्ट हो जाएगा। अगर आप वैसे ही अपने नेटवर्क का इंटरनेट कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं तो शायद ये स्लो होगा, आपको थोड़ी देर वेट करनी पड़ेगी दोस्तों। अब देखेंगे दोस्तों ये पूरा हो चुका है। अब आप देखेंगे दोस्तों कि ये जो एक टूल है या साइट है रीराइटर टूल्स, ठीक है, जो किसी भी आर्टिकल या कंटेंट को रीराइट कर देती है ताकि उसमें से कॉपीराइट का इशू हट जाए, ताकि कोई भी ये क्लेम ना कर सके लीगली कि आपने उसके आर्टिकल को कॉपी किया है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर ये जो आपको कलर्ड यहाँ पर शब्द या वर्ड्स दिख रहे हैं, ये इस टूल ने बदले हैं ताकि ये कॉपीराइट से हट सके, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको पुराना भी दिखा देता हूँ। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ था मैनी पीपल पहली लाइन में, यहाँ लिखा हुआ मैनी ह्यूमंस, ठीक है, तो ये चेंज है। अब देखिए यहाँ पर इसने कोविड नाइन्टीन लिखा हुआ है डेवलप, यहाँ पर उससे पहले ये डेवलप हटा के इसने एडवांस कर दिया है। तो ये इस तरह से इसने बहुत सारे चेंजेस किए हैं। देखिए जो कलर्ड हैं वो जितने भी शब्द हैं उसने ऐड कर दिए हैं, उसका मतलब नहीं बदला है आर्टिकल का, लेकिन वो चेंज हो गया है क्योंकि बहुत सारे शब्द बदले हैं, इसलिए ये कॉपीराइट फ्री माना जाता है दोस्तों। इसको हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये यहाँ से शब्द बाय शब्द उठाकर रख दिया गया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर रीराइट सजेशन तक हम पहुंच चुके हैं। हम चाहें तो इसमें थोड़ा बहुत बदलाव कर सकते हैं अगर आप कैपेबल हैं करने के तो, अगर नहीं तो आप एज इट इज़ छोड़ दीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब ये फ्रेंड्स यूनिक आर्टिकल बन गया एक, ठीक है, और ये सब फ्री में हुआ, आपकी आंखों के सामने हुआ। देखिए यहाँ पर राइट का साइन आ गया, डन। अब आपके दिमाग में ये आएगा कि ये इस साइट के ऊपर तो दिख रहा है कि यूनिक आर्टिकल है, लेकिन इसका क्या सबूत है कि ये वाकई में यूनिक आर्टिकल है और जिसको हम ये बेचेंगे या देंगे वो कहीं ये हमें कंप्लेंट तो नहीं कर देगा, भाई इस तरह का आर्टिकल तो किसी और ने पहले कहीं और लिखा हुआ है। अब वो कैसे चेक होगा? अब दोस्तों हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये जो हमने आर्टिकल बना लिया है वो वाकई में पूरी तरह से कॉपीराइट फ्री है, ठीक है। तो दुनिया की एक जानी मानी साइट है जिससे हम ये चेक कर सकते हैं। उस साइट को अब मैं आपको खोल के दिखाता हूं। अब देखिए फ्रेंड्स, साइट का नाम है स्मॉल एस ई ओ टूल्स। चिंता मत कीजिए, मैं इस साइट का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, आप अपने मोबाइल या लैपटॉप से खोलकर देख सकते हैं, ठीक है। हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, चिंता मत कीजिए, किसी स्टेज पर पैसे नहीं मांगता, इवन रजिस्ट्रेशन भी नहीं है। अब देखिए friends, small S E O tools website का ही एक और सब टूल है, इसका नाम है Plagiarism चेकर, ठीक है। Plagiarism का मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर किसी ने किसी का आर्टिकल चोरी कर लिया है और उसको इस्तेमाल कर रहा है प्रॉफिट के लिए, तो हम यहाँ से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको ये चेक करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकली इस साइट के ऊपर कि जो आर्टिकल हमने कॉपी किया है, पहले मैं आपको वो चेक करके दिखाऊंगा ओरिजिनल, और उसके बाद जो हमने चेंज किया है, जो यूनिक आर्टिकल डेवलप किया है एक टूल के जरिए आपकी आंखों के सामने, उन दोनों को मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो बॉक्स है, यहाँ पर हम वो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं जिस आर्टिकल को हमने चेक करना है कि क्या वो किसी और का तो नहीं है, ठीक है। हम एक बार में दोस्तों एक हज़ार शब्द चेक कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि अगर आपका आर्टिकल एक हज़ार शब्द से ज़्यादा का है तो आपको फिर उन्हें काट कर दो तीन बार चेक करना पड़ता है, ठीक है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, नहीं तो हो सकता है आप यहाँ पर जो आर्टिकल कॉपी पेस्ट करें वो पंद्रह सौ या बारह सौ शब्दों का होगा, वो चेक नहीं करेगा, फिर आपके कमेंट आएंगे सर आपने तो ये ऐसे ही कुछ बना के हमें दिखा दिया है, ठीक है। तो ये आप कई बार ये छोटी-छोटी चीज़ें मिस कर जाते हैं, मैं आपको बताता हूँ, लेकिन आप कई बार वीडियो स्किप करके देखते हैं तो आप मिस कर जाते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले ओरिजिनल, अब सबसे पहले मैं यहाँ पर वो वाला, अ, आर्टिकल डालूंगा जो ओरिजिनल था दोस्तों, ठीक है। उसके बाद जब हमने उसको बदला वो आपको डाल के बाद में दिखाऊंगा। अब मैं वापस वहीं जाऊंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये वो आर्टिकल था जो ओरिजिनल हमने किसी साइट पर जाकर कॉपी किया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, हम इसको कॉपी कर लेते हैं। अब ये जो ओरिजिनल आर्टिकल है, सबसे पहले ये देखते हैं दोस्तों कि क्या ये Plagiarism में आता है या नहीं आता है। देखिए फ्रेंड्स, Plagiarism का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी आर्टिकल कॉपीराइट है तो वो फिर आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ये पेस्ट कर दूंगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने जैसा कि आपको बताया था कि यहाँ पर एक हज़ार शब्दों का कोई भी आर्टिकल हम चेक कर सकते हैं कि क्या वो कॉपीराइट में आता है या नहीं आता है। तो ये सिर्फ छह सौ शब्दों का आर्टिकल है। यहाँ पर देखिए नीचे जहां लिखा है चेक Plagiarism, यहाँ क्लिक करूंगा और यहाँ पर नीचे देखिएगा दोस्तों, अब देखिए ये चेकिंग हो रही है, ठीक है। ये डिपेंड करता है दोस्तों आपके नेट स्पीड के ऊपर, काफी समय भी लग सकता है। अब आप देखेंगे दोस्तों कि ये बिल्कुल भी यूनिक नहीं है, यानी कि अगर हम इस आर्टिकल को एज इट इज उठाकर किसी को दे दें तो ये हंड्रेड परसेंट कॉपीराइट है, यानी कि हम किसी की साहित्य की चोरी कर रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों हमने ये तो करना नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको वो दिखाता हूं जो हमने ये आर्टिकल बदल दिया है, ठीक है, और वो हमने कहां बदला है जाकर, अब मैं आपको वहां लेकर चलता हूं। देखिए ये वाला ओरिजिनल आर्टिकल था, ठीक है, जो कॉपीराइट है, और ये कॉपीराइट फ्री बनाने की हमने कोशिश की। अब हम ये देखते हैं कि क्या ये बन गया कॉपीराइट फ्री, ठीक है। मेरे आपके कहने से कुछ नहीं होता है, ये हमने चेक करना है टेक्निकली। मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूं, ठीक है, और दोबारा से वहीं जाएंगे उसी साइट के ऊपर जहां पर ये सब चेकिंग होती है और ये वाला मैं अब हटा दूंगा, पहले वाला अभी डिलीट कर दिया। अब मैंने दूसरा आर्टिकल जो नया बनाया है, जो मुझे क्लाइंट को बेचना है और यूएस डॉलर में कमाई करनी है और वो भी सैकड़ों यूएस डॉलर, ये वो है। ठीक है दोस्तों, ओके। अब इसको चेक करते हैं कि क्या ये भी साहित्य की चोरी या Plagiarism में आता है या नहीं आता है। अब वही मैं नीचे आता हूं और चेक करता हूं, चेक Plagiarism पर। अब इसने चेक करना शुरू कर दिया है। ठीक है, अब यहां पर ये दिखा रहा है, आप देख रहे हैं दोस्तों, ये चेकिंग हो रही है। अब ये 100% हो गया चेक। ठीक है, अब इस साइट ने हमें चेक करके ये बता दिया कि हमने फ्री आर्टिकल रीराइटर का इस्तेमाल करके करीब करीब 77% यानी 80% तक इस आर्टिकल को यूनिक बना दिया है। ठीक है, और सिर्फ 23% ये पुराने वाले आर्टिकल से मेल खाता है। अगर कोई भी आर्टिकल 70% यूनिक है तो वो कॉपीराइट फ्री हो जाता है दोस्तों। मैं दोबारा से बोल दूं, कोई भी आर्टिकल अगर 70% या उससे ज्यादा यूनिक है तो वो कॉपीराइट फ्री हो जाता है, यानी उस पर पहले आर्टिकल लिखने वाला व्यक्ति ये क्लेम नहीं कर सकता कि भैया आपने मेरा आर्टिकल ही किसी और को बेच दिया है। क्यों? क्योंकि वो 77% यूनिक हो चुका है, सिर्फ 23% पुराने वाले आर्टिकल की कॉपी है। तो ये माना जाता है कानूनन कि भैया लोग एक दूसरे से इंस्पायर होकर ही तो लिखते हैं, जिसने पहले आर्टिकल लिखा है उसने भी किसी ना किसी से इंस्पायर होकर ही लिखा होगा। सिर्फ और सिर्फ 100% अपने दिमाग से लिखना कोई भी नहीं करता है। आज के टाइम में पैसा कमाने के लिए बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स लिखने पड़ते हैं। एक आर्टिकल लिखकर तो आप सारी ज़िंदगी उस कमाई से चला नहीं सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो और यहाँ पर आपको थोड़ी सी और डिटेल्स भी दिखा रहा है कि हमारे जो नया आर्टिकल अब हमारे पास निकला है वो कितना, अ, यूनिक है। ये जो रेड में है ये थोड़ा बहुत पुराने वाले आर्टिकल की कॉपी है और बाकी जो है वो सब का सब यूनिक है, आप देख सकते हैं। तो ये कॉपीराइट फ्री हमारा अब हो चुका है। हम इस आर्टिकल को क्लाइंट को बेच सकते हैं बेधड़क, क्योंकि वो क्लाइंट भी कल किसी तरह के, किसी तरह की किसी प्रॉब्लम में नहीं फंसेगा, क्योंकि आपने जो उसको आर्टिकल दिया है वो पूरी तरह से कॉपीराइट फ्री है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अब हमने ये जो आर्टिकल है चेक कर लिया है। अब हम सीधे सीधे यहाँ से कॉपी कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों हम इसको कॉपी करके ले जा सकते हैं और उसके बाद हम कहीं पर इसको वर्ड डॉक्यूमेंट में सेव करके क्लाइंट को दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये अब आपने देख लिया कि हमने यहाँ पर एक आर्टिकल बिना लिखे किसी और का आर्टिकल लेकर उसमें बदलाव करके, चेंजेस करके इस तरह से बना लिया कि वो कॉपीराइट फ्री हो गया। दोस्तों आपकी आंखों के सामने हुआ है, 100% फ्री ऑफ कॉस्ट हुआ है। ठीक है, अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि इस आर्टिकल को या किसी भी आर्टिकल को जब आप freelancer.com पर बेच देते हैं तो पैसा कैसे आपके अकाउंट में आता है। चलिए मैं आपको दोबारा से freelancer.com पर लेकर चलता हूं। अब देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर थे जब मैंने आपको ये दिखाना शुरू किया था कि हमें कोई भी आर्टिकल गूगल सर्च पे जाकर कैसे ढूंढना है और उसको कैसे कॉपीराइट फ्री बनाना है, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि हमें freelancer.com से पैसा कैसे मिलता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरी प्रोफाइल बनी हुई है, मैं यहाँ पर जाकर क्लिक करूंगा, ये जो एक एरो बना हुआ है, और विड्रॉ फंड्स पे क्लिक करूंगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है विड्रॉ मनी, ठीक है। और नीचे आएंगे तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं पैसा विड्रॉ करने के। paypal है, स्क्रिल है, वायर ट्रांसफर है। paypal सबसे बढ़िया तरीका है भारत के अंदर। स्क्रिल भारत के आसपास के कुछ देश हैं वहां चलता है, ठीक है। जिन देशों में paypal नहीं चलता है वहां पर स्क्रिल से पेमेंट लोग मंगाते हैं जो काम करते हैं, लेकिन भारत में paypal ही चलता है दोस्तों। तो दोस्तों, अभी आपको ये paypal का अकाउंट बनाने की या ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। जब आप freelancer.com से कमाई कर चुकेंगे, ठीक है, पैसा आपके अकाउंट में दिखने लगेगा, ठीक है। जब आपके अकाउंट में दिखने लगेगा तो आप paypal का एक अकाउंट यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। देखिए, paypal एक बहुत ही आसान तरीका है पूरी दुनिया से पैसे मंगाने का अपने भारतीय सेविंग अकाउंट में, और आप paypal का अपना अकाउंट सिर्फ दो मिनट में अपने मोबाइल फोन से दोस्तों बना सकते हैं, हंड्रेड परसेंट फ्री है, ठीक है। लेकिन ये आप तब बना सकते हैं जब आप freelancer.com से कमाई कर चुके हैं। अभी भी बना सकते हैं, मैंने एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल रखी है कि paypal का अकाउंट कैसे बनाएं, लेकिन अभी आप उस चक्कर में ना पड़ें। अभी फिलहाल आप freelancer.com से पहले कमाई कर लें, ठीक है। जब आपको यहां पर कमाई दिखने लगे, freelancer.com एक बहुत ही जेन्युइन साइट है दोस्तों, आपका पैसा यहां से कहीं नहीं जाता है। जब आपकी यहां पर एक अच्छी खासी कमाई हो जाए उसके बाद आप paypal से वो विड्रॉ करा के ले जा सकते हैं। देखिए दोस्तों, मुझे आजकल इतने ज़्यादा, रादर हर तीसरा कमेंट यही आ रहा है कि कोरोना महामारी के कारण जो परिस्थितियां खराब हुई हैं उसके कारण नौकरियां छूट रही हैं लोगों की, तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। देखिए दोस्तों, जब से इंसान इस धरती पर आया है वो दूसरे जीव जंतुओं और वायरसेस और बैक्टीरिया पर भी विजय पाता आ ही रहा है। अपने से ताकतवर जानवरों जैसे कि शेर चीतों पर भी काबू पाने के लिए हम इंसानों ने बंदूकों का आविष्कार कर लिया और शेर चीतों जैसे अपने से ज्यादा ताकतवर जानवरों को इस धरती से करीब करीब खत्म ही कर दिया। उसी तरह से हम इंसानों ने वायरसेस और बैक्टीरिया से लड़ने के लिए एंटीबायोटिक दवाइयों का आविष्कार कर लिया और वैक्सीन्स बना ली, जिनको लगवा लेने से हम इंसानों को ये बीमारियां अब होती ही नहीं हैं। और अगर हो भी जाती हैं तो ऐसी ऐसी दवाइयां हैं हम इंसानों के पास कि हम कुछ ही दिनों में बिल्कुल भले चंगे हो जाते हैं। तो आप बिल्कुल मत घबराइए, बहुत जल्दी ही इस कोरोना महामारी पर भी हम इंसान विजय पा लेंगे। मैं सिर्फ आपसे एक ही रिक्वेस्ट या इल्तिजा करना चाहूंगा कि आप अपना ज़्यादातर समय अपनी पढ़ाई में लगाएं। अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप कहीं नौकरी करते हैं तो अपना ज़्यादा समय आप नौकरी में लगाएं या अपने बिजनेस में लगाएं। ये जो मैं आपको part time income या घर से काम करने के तरीके बताता हूं, ये आप सिर्फ और सिर्फ अपने खाली समय में ही करेंगे। इसके अलावा अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है या आपकी नौकरी छूट चुकी है तो मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं, मैंने काफ़ी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने ये बताया हुआ है कि वो कौन सी यूनिक ट्रिक्स हैं जिनको फॉलो करके आपको फुल टाइम नौकरी जल्दी से जल्दी मिल सकती है। मैं उन वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साफ-साफ लिख दूंगा, आप जाकर उन वीडियोस को भी देख लीजिए अगर आपके पास समय हो। अगर आपको फुल टाइम नौकरी की आवश्यकता है तो मेरे इन वीडियोस में बताई हुई ट्रिक्स को फॉलो करके आपकी एक अच्छी फुल टाइम नौकरी लग सकती है। तो ये थी video friends, thank you very much.